मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? आज का यह वीडियो कक्षा नौ का Tom Sawyer का जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, ट्रू फॉल्स हैं, लिस्ट ई से लिस्ट बी मिलाना है, अर्थात जो एक्सरसाइज दिया है उससे संबंधित है। यह कक्षा नौ का Tom Sawyer का यह तीसरा वीडियो है। इसके पहले भी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ और वह दोनों वीडियो इस वीडियो के लिंक से आपको मिल जाएगा। यदि आप वह वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले वह वीडियो देख लें, उसके बाद एक एक्सरसाइज को आप सॉल्व कीजिएगा, तभी समझ में आएगा, क्योंकि बिना पढ़े आप समझ नहीं पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन देखिए, हमारा क्वेश्चन है यहाँ कि complete the following statements means कथन। फॉलोइंग मतलब नीचे दिए गए जो कथन है उनको पूरा कीजिए। विद द मोस्ट सूटेबल, जो सबसे उपयुक्त क्या है, चॉइस मतलब पसंद। अर्थात इस प्रश्न का उत्तर नीचे चार ऑप्शन दिया गया है, तो चारों ऑप्शन में से कौन सा सटीक बैठता है, सबसे मोस्ट सूटेबल है, उसे ही आपको लिखना है। अल्टरनेटिव है या ऑब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है एक प्रश्न के चार उत्तर होते हैं, चारों में से जो एक होगा सही होगा उसे ही टिक करना होता है। देखें, when Tom looked behind her, sorry when Aunt Polly looked behind her, जब आंट पॉली अपने पीछे देखी, Tom Tom rushed out of the house, घर से बाहर भाग गया। Sat silently in the house, चुपचाप घर में बैठ गया। बिगेन क्राई, चिल्लाना शुरू कर दिया। स्टार्टेड वीपिंग, रोना शुरू कर दिया। तो जब टॉम की मौसी टॉम को मारने वाली थी, वह जब छड़ी उठाई, इसे लगा कि जब अब मैं पिट जाऊंगा, तो क्या कहा, मौसी पीछे देखो। जब उसकी मौसी पीछे देखी तो टॉम वहाँ से बाहर भाग गया। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, ए पर आप टिक कर देंगे तो सही हो जाएगा। आइए दूसरे को देखते हैं।
हमारा क्वेश्चन है, टॉम वाज हर, टॉम उनका था, हर मतलब स्त्री है, अर्थात मौसी पॉली के रिलेशन में टॉम क्या लगता था। ब्रदर्स सन उनके भाई का लड़का था, सिस्टर्स सन बहन का लड़का था, ओन सन खुद का लड़का था या बेटा था, फादर्स सन पिता का पुत्र था। तो टॉम जो था उनकी बहन का लड़का था, तो यह बी का हमारा जो है दूसरे का बी हमारा सही है। तीसरा देखें, टॉम वाज, टॉम था लेजी, नॉटी, फुलिश, कवर्ड, आलसी, शरारती, मूर्ख, डरपोक। तो टॉम इसमें से कुछ नहीं था, इन तीनों में से क्या था वह, नॉटी था, शरारती था।
आगे देखिए, point out true and false statements in the following. नीचे दिए गए वाक्यों में सही और गलत का चिन्ह लगाइए। Tom's parents are dead, Tom के माता पिता मर चुके हैं, तो ये हमारा ट्रू है। तभी न उसकी मौसी उसे अपने घर पे उसका पालन पोषण करने के लिए लाई होती हैं। He is always up to some mischief, वह हमेशा शरारत या गलतियां करता रहता है, यह भी हमारा ट्रू है। And Polly never wanted to punish him, मौसी पॉली उसे कभी भी दंडित करना नहीं चाहती थी। स्टूडेंट सही है। वह दंडित कब की, वह चोरी किया था, उसका पनिशमेंट वह देना चाहती थी, उसे एहसास कराना चाहती थी कि चोरी नहीं करना चाहिए। And Polly always loved Tom, मौसी पॉली टॉम को हमेशा प्रेम करती थी, एकदम यह भी हमारा सही है। Tom was not very clever, Tom बहुत चतुर या चालाक नहीं था। स्टूडेंट से हमारा फॉल्स है। टॉम चालाक था, अगर वह क्लेवर नहीं होता तो वह चार दीवारी को अपने फ्रेंड से कैसे सफ़ेदी करा लेता, और तो और वह सफ़ेदी कराने के बदले में उनसे उनके पास जो उस समय चीज़ें मौजूद थीं वह भी ले लिया। क्वेश्चन देखिए, वोकैबुलरी से है, इसको शॉर्ट में ओकैब बोलते हैं। ओकैब, चूँकि आप कक्षा आठ से नाइन्थ में आए हुए हैं तो आपको थोड़ा सा अलग ढंग से टेक्स्ट बुक पढ़ाया जाएगा, इसमें जो एक्सरसाइज होंगे वो भी कुछ अलग ढंग से दिए गए होंगे। तो आप बने रहिए मेरे चैनल के साथ, आपको एक एक चीज़ समझा करके बताने का प्रयास किया जा रहा है। मैच मिलाइए the word शब्दों को गिवन दिया गया है अंडर कॉलम ए, जो कॉलम ए के अंडर माने नीचे शब्द दिया गया है, इसको मिलाना है। With the meaning given under column B below, column B के बिलो यानी नीचे जो मीनिंग दिया गया है इससे मिलाइए। इसमें जो वर्ड मीनिंग होगा उसको इससे मिलाना है, बट करना क्या है, दोनों का हिंदी अर्थ कॉमन होना चाहिए। कौन कौन सिमिलर वर्ड्स हैं, आप ऐसे कह सकते हैं पर्यायवाची लिखना है। तो स्टूडेंट्स प्लान मीन्स क्या होता है, योजना, तो इसका क्या हो जाएगा, स्कीम हो जाएगा। स्कीम मीन्स योजना होता है। आगे देखें, रेज्ड उठाया, तो उठाने की इंग्लिश क्या हो जाएगी, लिफ्टेड। आगे देखें चांस अवसर, तो अवसर की इंग्लिश क्या हो जाएगी, अपॉर्चुनिटी। नेक्स्ट देखें केयरफुल सावधान रहना, तो इसका क्या हो जाएगा, अलर्ट। नेक्स्ट देखें रैप्ड लपेटना, तो इसका क्या हो जाएगा, कवर्ड ढकना, ढकेंगे तो लपेटा ही न जाएगा। स्पॉइल नष्ट करना, तो रुइन, यह हमारा एक बच गया। जो आपको आता होगा पहले उसको मिला लेंगे, जो बाकी बच जाएगा वो अपने आप मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? कहता है कि find out the words from the text which have the following meanings. The first letter of each words is given as a hint. बता रहा है कि इस पूरे सेंटेंस का केवल एक शब्द लिखना है और हिंट के लिए उस शब्द का पहला लेटर यानी अक्षर लिख दिया गया है। जैसे जिसके माता पिता न ही होते हैं उसको क्या कहा जाता है, हिंट के लिए एक शब्द दे दिया गया ब्रैकेट में ओ, तो क्या हो जाएगा? अनाथ। वैसे ही इसको पूरा करना है। A wall or hedge for keeping out intruders, बता रहा है कि बाहर से आने वाले लोगों के लिए एक बाड़ या कोई दीवार जो रोकती है उसे क्या कहते हैं? चौहार दीवारी कहते हैं। इसका हो जाएगा फेंस, तो एफ दिया हुआ क्या हो जाएगा? F E N C E. Next देखें, to draw a deep audible breath to express grief, दुख व्यक्त करने के लिए जोर से सांस लेना, तो sighed, S I G H E D. Next देखें, वेसल फॉर कैरिंग लिक्विड्स, कोई बर्तन या पात्र जिसमें हम कोई लिक्विड अर्थात तरल पदार्थ बहने वाला चीज़ लाते हैं तो उसे बाल्टी कहते हैं। बाल्टी की इंग्लिश होती है बकेट, जो बी से स्टार्ट होती है तो B U C K E T. Next question देखिए, to cause a person to suffer for fault or guilt, कह रहा है किसी व्यक्ति को उसके किसी काम के लिए, उसको जो अपराध के लिए जो हम सजा देते हैं उसे क्या कहते हैं? पनिशमेंट, जो पी से स्टार्ट होता है तो हो जाएगा P U N I S H M E N T. Next है सराउंडेड ओपन स्पेस, चारों तरफ से जो है घिरा हुआ कोई एरिया जो बीच में खाली हो उसे क्या कहते हैं? आंगन। आंगन की इंग्लिश क्या होती है? यार्ड, तो वाई है तो Y A R D. To take something without one's knowledge, बिना किसी के संज्ञान में ही किसी की कोई चीज़ ले लेना, अर्थात उसको जानकारी न हो आप वह चीज़ ले लें तो उसे हम चोरी कहते हैं, चुराना। एस से शुरू है तो हो जाएगा हमारा S T E A L, क्या हो जाएगा? S T E A L.